हमारे ग्रह के विविध संपन्न पारिस्थितिक तंत्र स्थायी फिक्सचर की तरह लग सकते हैं, लेकिन वे वास्तव में ढहने की चपेट में हैं। जंगल रेगिस्तान बन सकते हैं और मूँगा की चट्टानें निर्जीव चट्टानों में बदल सकती हैं, जो बिना किसी आपदा के भी संभव है। वो क्या चीज है जो परिवर्तन से सामना होने पर किसी एक परितंत्र को मजबूत और दूसरे को कमजोर बनाती है? उत्तर जैव विविधता है। जैव विविधता तीन परस्पर संबंधित विशेषताओं से बनी है: परितंत्र की विविधता, प्रजातियों की विविधता और आनुवांशिक विविधता। इन विशेषताओं के बीच परस्पर संबंध जितना अधिक होता है, इससे बनने वाली वस्तु उतनी ही अधिक गहन और अधिक लचीली बन जाती है। अमेज़न वर्षावन को लें, जो पृथ्वी पर सबसे अधिक जैव विविधता वाले क्षेत्रों में से एक है। आपस में उलझी हुई लियाना की बेलों को लें, जो वन की भूमि से उठकर कैनोपी तक चढ़ती हैं। पेड़ों के शीर्ष पर आपस में लिपटती हैं और इन विशाल वृक्षों के तनों में विकसित होती हैं। वृक्ष इन बेलों की मदद से तापिर और अगौती जैसे शाकाहारी जानवरों को बीज, फल और पत्ते प्रदान करते हैं, जो इन बीजों को सारे जंगल में फैला देते हैं ताकि वे वहाँ विकसित हो सकें। बची हुई चीजों का सेवन करोड़ों कीट करते हैं, जो पोषक तत्वों को विघटित और रिसाइकल करके मिट्टी को समृद्ध बनाते हैं। वर्षावन एक विशाल प्रणाली है जो परस्पर जुड़ी प्रजातियों के साथ कई छोटी प्रणालियों से भरी हुई है। प्रत्येक लिंक स्थिरता प्रदान करता है और जैव विविधता के ताने बाने को मजबूत करता है। इस कपड़े को व्यक्तिगत प्रजातियों के भीतर आनुवांशिक विविधता से और मजबूत किया जाता है, जिससे उन्हें परिवर्तन से निपटने में सक्षम बनाया जाता है। जिन प्रजातियों में अलगाव या कम जनसंख्या संख्या के कारण आनुवांशिक विविधता की कमी होती है, वे जलवायु परिवर्तन, बीमारी या निवास स्थान के विखंडन के कारण होने वाले उतार चढ़ाव के प्रति अधिक संवेदनशील होती है। जब भी कोई प्रजाति गायब होती है तो एक गांठ खुल जाती है और जाल के कुछ हिस्से बिखर जाते हैं। तो क्या होगा अगर हम वर्षावन से एक प्रजाति को हटा दें? क्या व्यवस्था चरमरा जाएगी? शायद नहीं। प्रजातियों की मात्रा, उनकी आनुवांशिक विविधता और पारिस्थितिक तंत्र की जटिलता इस जंगल में इतनी समृद्ध जैव विविधता बनाती है कि बुनाई में एक प्रजाति अंतर इसे सुलझाने का कारण नहीं बनता है। जंगल लचीला रह सकता है और परिवर्तन से उबर सकता है, लेकिन ये हर मामले में सच नहीं है। कुछ वातावरणों में केवल एक महत्वपूर्ण घटक को निकालने से पूरे तंत्र का पतन हो सकता है। उदाहरण के लिए मूँगा की चट्टानों को लें। मूंगे में अनेक जीव प्रवाल पर निर्भर होते हैं। ये हजारों प्रजातियों के लिए प्रमुख सूक्ष्म आवास, आश्रय और प्रजनन स्थल प्रदान करता है। प्रवाल, कवक और जीवाणुओं के साथ परस्पर निर्भर रिश्तों का भी निर्माण करते हैं।
प्रवाल खुद एक करघा है जो जैव विविधता के उलझे हुए जाल को बुनने की अनुमति देता है। इससे प्रवाल एक महत्वपूर्ण जीव बन जाता है, जिस पर कई अन्य जीवों की उत्तरजीविता निर्भर होती है। तो क्या होता है जब विनाशकारी मछली पकड़ने की प्रथाएँ, प्रदूषण और समुद्र के अम्लीकरण प्रवाल को कमजोर करते हैं या यहाँ तक कि इसे पूरी तरह से मार देते हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसा कि आप समझ रहे हैं, या यहाँ तक कि इसे पूरी तरह से मार देते हैं। परितंत्र, प्रजातियाँ और आनुवांशिक विविधता, इन सबसे मिलकर जैव विविधता के ताने बाने का निर्माण होता है, जो पृथ्वी पर जीवों के अस्तित्व के लिए महत्वपूर्ण है। हम मानव भी इस जैव विविधता का हिस्सा हैं। जब बस कुछ तंतु टूटते हैं तो हमारा अपना अस्तित्व खतरे में पड़ जाता है। भविष्य में होने वाली चीजें अप्रत्याशित हैं, लेकिन जैव विविधता हमें एक बीमा पॉलिसी, हमारी उत्तरजीविता की रक्षा करने के लिए पृथ्वी का खुद का सुरक्षा जाल प्रदान कर सकती है। हमारे पास दुनिया को बचाने के लिए साधन और ज्ञान मौजूद हैं, लेकिन अगला कदम क्या होना चाहिए? एक रोड मैप के लिए जिसका आप अनुसरण कर सकते हैं और बदलाव लाने वाले ठोस कदम उठाने के लिए ed dot ted dot com slash earth school पर जाएँ।